नमस्कार, ओम शांति। My India Healthy India में आपका स्वागत है। मित्रों, आज का हमारा टॉपिक है डायबिटीज। क्या है ये डायबिटीज, क्यों होता है, कैसे होता है, किस लिए होता है, कैसे इसको दूर करें, ये सब आप जानते होंगे, मुझे मालूम नहीं और हमारे डॉक्टर जानते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे होते जिन्हें कुछ मालूम ही नहीं, पता नहीं मुझे कैसे हो गया, मैं जानता ही नहीं। ये नहीं जानने के लिए आज हमारे इस कार्यक्रम में पधारे हुए हैं डॉक्टर सुगंधा जी, जिन जो डायबिटीज के भी डॉक्टर हैं। आप पहले इनसे मिल चुके हैं, सही समझा। आइए स्वागत करते हैं My India Healthy India में उनका। डॉक्टर सुगंधा जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you बहन।
जी, ये आज मैंने एक टॉपिक लिया है डायबिटीज। ये आ, मतलब हाँ, कैसे होता है और इसके कारण क्या हैं, लक्षण क्या हैं, किस तरह से, क्योंकि मुझे ये मालूम नहीं है, इसीलिए आपसे ये प्रश्न हम पूछ रहे हैं कि डायबिटीज, सबसे पहली बात ये कि होती क्या चीज है।
कितने प्रकार? जी, हमारे यहाँ पे देखा गया है कि वैसे तो सात आठ तरीके के डायबिटीज़ हैं, बट उसमें से भी जो मेन है वो तीन प्रकार की डायबिटीज़ होती है, type one diabetes, type two diabetes और एक जेस्टेशनल डायबिटीज़ जो कि सिर्फ प्रेगनेंसी के दौरान होती है। तो ये तीन प्रकार के, इनके एजेस डिफरेंट डिफरेंट होती हैं।
जी, तो इसमें आ, किस पहले जैसे आपने बोला तीन प्रकार के होते हैं, पहला जो आपने बताया कि आप उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आ, दे सकते हैं कि किस तरह का ये डायबिटीज होता है, किन लोगों को ये होता है, क्या ये सभी को डायबिटीज होता है, बच्चों को, बुजुर्ग को, महिलाओं को, युवाओं को, पुरुष को, मतलब सबको है या कंपलसरी कोई एक व्यक्ति चुना हुआ है कि हाँ भाई इसको होगा, ऐसा क्या कहना चाहेंगे?
जी, ऐसा है कि हर एक का अलग अलग है। टाइप वन डायबिटीज़ जो है मोस्टली ये बच्चों में पाई जाती है, बाई बर्थ ही होती है, पर इसको डिटेक्ट करने में टाइम लग जाता है। तो अक्सर पाँच साल के बच्चों में ये जब माएँ उनका नोट करती हैं कि इनको बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा इनका वजन लूज़ हो रहा है या बहुत ज़्यादा इनको बार बार पेशाब आ रहा है, और वो क्या करते हैं बच्चे बार बार पानी पीते रहते हैं और बार बार पेशाब जाते रहते हैं, तो यही पूरा दिन चलता रहता है उनका।
हम्म।
रात को भी उठ उठ के उनको कई बार माओ को पेशाब कराना पड़ता है, तो फिर उनको समझ नहीं आती कि इतना वजन भी क्यों कम हो रहा है। तो उन लोगों में जो होता है टाइप वन डायबिटीज़ दिखाई पड़ता है। और इसके जो लक्षण है यही है, बार बार बहुत ज़्यादा प्यास लगना, बहुत ज़्यादा भूख भी लगती है कईयों को, और वजन भी पर कम होता रहता है, वो ग्रो नहीं कर पाते उतना जितना कि उनको करना चाहिए। और पाँच साल पे जब उनका डिटेक्ट होता है तो फिर ज़रूर डॉक्टर को दिखाना चाहिए। जो टाइप टू डायबिटीज़ है वो अलग है।
हम्म।
उसमें मोस्टली चालीस साल तक इंसान को कुछ भी नहीं होता है, अपना नॉर्मल जो लेवल पे उनका काम चलता रहता है। बट चालीस के बाद अगर उनको कभी स्ट्रेस हो गया, कभी आजकल तो चालीस को भी पैंतीस मान के चलिए, क्योंकि स्ट्रेस लेवल जो है हमारे युवाओं में बढ़ता जा रहा है, तो इसका मेन कारण ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है ये, और इसमें स्ट्रेस लेवल का बहुत ज़्यादा रोल है। और उसमें भी क्या होता है कि डायबिटीज़ टाइप टू में पैंतीस साल के बाद जो होता है उसमें इंसुलिन की मात्रा जो है कम होनी शुरू हो जाती है, पूरी तरह डिस्ट्रॉय नहीं होता है। जो पैनक्रियाज है उसमें बीटा सेल होते हैं, पैनक्रियाज बीटा सेल से बना होता है, अल्फा सेल बहुत सारे सेल्स होते हैं, मेन जो इंसुलिन जिससे निकलता है वो बीटा सेल से निकलते हैं।
अच्छा। अच्छा।
अब वो क्या है, टाइप वन डायबिटीज में तो बीटा सेल पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो जाते हैं।
ये बीटा सेल्स क्या है?
जी जी, हमारे हर एक ऑर्गन जैसे पैनक्रियास है या कोई और ऑर्गन है, उसमें एक सेल से बने हुए हैं, बॉडी सेल्स, छोटे छोटे सेल्स, और उनको अगर छोटा कर दें तो हर ऑर्गन का सेल होता है।
अच्छा।
तो ये पैनक्रियास सेल को बीटा सेल्स ही बोलते हैं, एक प्रकार का सेल है।
अच्छा।
ज़्यादा मात्रा में बीटा सेल्स पाए जाते हैं, वैसे alpha cells, beta cells, gamma cells, ऐसे कई पांच प्रकार के सेल्स हैं।
जी।
उसमें से बीटा सेल्स इंसुलिन निकालती है जो कि हमारे बॉडी में चाहिए होता है। तो अब ये बीटा सेल्स अगर काम नहीं कर रहे तो डायबिटीज उसे यही बोलते हैं। टाइप वन में डिस्ट्रक्शन, टोटली डिस्ट्रक्शन देखी गई है, और टाइप टू में इसका जो फंक्शन है वो कम हो जाता है, अच्छे से बीटा सेल्स काम नहीं कर पाते, अच्छे से इंसुलिन नहीं निकाल पाते।
ओके।
जब हम खाना खाते हैं उस टाइम इंसुलिन निकलनी चाहिए जितनी मात्रा में, वो नहीं निकल पाती।
हम्म।
इस प्रकार जो खाने से हमें एनर्जी चाहिए होती है वो पूरी तरह नहीं मिल पाती। इंसुलिन वो मैकेनिज्म है जिससे हमें फूड को कन्वर्ट करता है एनर्जी में।
अच्छा, तो ये इसके लिए क्या चीज़ बच्चों को खानी चाहिए और क्या मतलब अलग एज के लोगों को खानी चाहिए? क्योंकि उसमें भी तो कुछ परहेज होता होगा, ये नहीं खाना है, ये खाना है, उसके लिए।
हम्म जी बिल्कुल। क्या देखा गया कि जो शुगर है ना, शुगर डायबिटीज में हम अक्सर बिल्कुल कहते हैं कि मना कर देते हैं कि बिल्कुल नहीं खाओ।
नहीं खाओ।
उसकी वजह ये है कि जब हम खाना खा रहे हैं उसको भी कन्वर्ट शुगर्स में करते हैं, हम ब्लड ग्लूकोज में, बॉडी सेल्स में, पर अब उसकी मात्रा क्या है वो सेल्स में नहीं जाकर ग्लूकोज ब्लड के सर्कुलेशन में चली जाती है।
हम्म। अच्छा।
अब वो ब्लड वेसल्स में शुगर इतना हो जाता है मात्रा कि अब वो ग्लूकोज एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है, वो पेशाब के रास्ते, किडनी के रास्ते जो है, पेशाब के रास्ते सारा ग्लूकोज बाहर निकल जाता है। इसलिए यूरिन टेस्ट हम कराते हैं, ब्लड ग्लूकोज कराते हैं, फास्टिंग शुगर्स कराते हैं, और खाने के बाद वाली शुगर्स डिफरेंट होती है वो करवाते हैं, और H B A one C कराते हैं। तो टाइप वन टाइप टू डायबिटीज़ में इनकी अलग अलग रेंजेस हैं। टाइप वन में बच्चों के लिए अलग अलग एज ग्रुप में अलग अलग ब्लड शुगर लेवल्स होते हैं, और टाइप टू में इनके शुगर लेवल्स का रेंजेस होते हैं, जो नॉर्मल रेंज जिसे कहते हैं, अगर उससे ज़्यादा है तो मीन्स उनको शुगर है।
हम्म।
चीज़ें नहीं खानी चाहिए। जो हाईली सिंपल स्टार्च होती है चीज़ें, जो एकदम खाए और एकदम पचाने वाली फास्ट फ़ूड होती है, वो नहीं खानी चाहिए। और अवॉइड कर सकते हैं तो कोई भी चीनी, केक हो गया, मैदा हो गया, मीठी चीज़ें जिसमें हम मिठाइयाँ तो सारी कह सकते हो, फ्राइड तली हुई चीज़ें, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अवॉइड करनी चाहिए। जो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वाली चीज़ें वो अवॉइड करनी चाहिए, जो ज़्यादा खानी चाहिए, और हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाली कम खानी चाहिए।
हम्म। जी, इसका पता कैसे लगता है कि इस बंदे को डायबिटीज है और बच्चे को इतनी डायबिटीज है, जो बड़ों को इतनी है, लेडीज को है? अगर मान लिया कोई मतलब लेडीज प्रेग्नेंट है या कुछ ऐसे करके, उसका कैसे पता लगेगा कि डायबिटीज है?
हम्म। हाँ, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपने पुट किया है कि हमें किस तरह पता चलेगा कि किसको डायबिटीज़ है और किसको नहीं है, कैसे हम अक्सर क्या है कि जब प्रेग्नेंट होती है लेडी तो उनके शुरू में ही बेसिक टेस्ट करवा देते हैं।
जी।
तो फर्स्ट मंथ में ही उनके सिंपल जो थायराइड का टेस्ट, एक शुगर का टेस्ट, एक ऐसे करते करते बेसिक प्रोफाइल होता है उनका, तो वो करवाने पे ही पता चल जाता है कि इनका फास्टिंग, अगर उनका फास्टिंग 100, वैसे तो नॉर्मल रेंज इनका 90 से 110 है, बट अगर 125 से ज़्यादा आए तो मीन्स शुगर है।
हम्म हम्म। अच्छा।
और अगर ऐसा है तो वो एक्चुअली क्या है, फर्स्ट थ्री फोर मंथ्स में शुगर होती नहीं है इन लोगों को। प्रेगनेंसी में अक्सर थर्ड ट्राइमेस्टर या सेकंड ट्राइमेस्टर, मतलब कि हम नौ महीने को तीन हिस्सों में बांट देते हैं। फर्स्ट ट्राइमेस्टर पहले तीन महीने, सेकंड ट्राइमेस्टर बीच वाले तीन महीने और लास्ट के तीन महीनों को थर्ड ट्राइमेस्टर बोलते हैं।
सेकंड तीन महीने।
तो डायबिटीज मोस्टली सेकंड या फिर थर्ड ट्राइमेस्टर में होती है, मतलब कि फिफ्थ मंथ के बाद अगर किसी को होती है।
अच्छा।
और उसमें टेस्ट करवाते ही करवाते हैं। गायनोकोलॉजिस्ट के पास जब हम जाते हैं तो गर्भवती महिला का फास्टिंग शुगर होता है, जीटीटी टेस्ट होता है उनका, और ज़्यादा जो होता है मतलब क्लियर कट करने के लिए जीटीटी टेस्ट होता है, ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट, वो पाँचवें महीने के बाद उसमें डिटेक्ट हो जाता है और वो अब हर जगह हो रहा है। और उसमें उनका, और ये बड़ी मज़े की बात है कि टाइप वन डायबिटीज़ में आपको इंसुलिन ही लेना पड़ता है, टाइप टू डायबिटीज़ में दवाइयों से शुरू में तो कंट्रोल हो जाता है, और टाइप ये जो जीडीएम है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, जो प्रेगनेंसी के दौरान थोड़ा महीने के लिए पाया जाता है, वो उसी टाइम ही रहता है, टेम्परेरली होता है।
हम्म।
उसी टाइम दो तीन महीने के लिए उनको इंसुलिन पे रखा जाता है ताकि उनके बच्चे पे कोई इफेक्ट ना हो। और वो तीन चार महीने में जो ट्रीटमेंट के बाद जब डिलीवरी होती है, बच्चा आ जाता है, उसके बाद उनका वो डायबिटीज़ का इफेक्ट भी जो है ख़त्म हो जाता है।
तो इसमें खाने का क्या क्या परहेज आपने थोड़ा सा बताएंगे, मतलब क्योंकि जैसे आपने बताया, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि ये ही खानी है आपको, जैसे चाय हो गई नहीं पीना है, गेहूं हो, गेहूं की रोटी होती है कहते हैं उसमें शुगर होता है, वो भी नहीं खाना है, अ, राइस, हाँ, ऐसे ऐसे कुछ चीजें हैं, बहुत सारी चीजें इंक्लूड करें तो वो नहीं खाते, तो फिर बंदा खाएगा क्या?
जी। हम्म। हाँ जी। गेहूं भी नहीं खा सकते। हम्म, मल्टीग्रेन। हम्म। हम्म। नहीं, ये बात तो ठीक है, बट जिनको एक बार मालूम चल जाता है कि उनका फास्टिंग जो है या खाने के बाद वाला शुगर जो है या H B A one C है, पहले तो उनको जानना चाहिए कि उनकी किस सेवेरिटी पे डायबिटीज़ है और फिर खाने में कितना परहेज करना है और क्या-क्या नहीं खाना है। अगर वो खाने से ही कंट्रोल कर लेते हैं तो फिर उनको दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती। कईयों को बिना दवाई के ही शुगर जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं, सिर्फ अगर वो मान के चलें कि उनका खाना जो भोजन है वही उनकी खुराक है।
ठीक हो जाता। लेकिन अगर डायबिटीज है एग्जाम्पल, उसका भी कोई लेवल होता है कि यहाँ तक है तो बंदे को ये नुकसान हो सकता है?
हम्म। जी जी, तो सबसे पहले हम टाइप वन डायबिटीज़ के बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि टाइप वन डायबिटीज़ में हम अक्सर बच्चों को जो स्कूल जाते हैं वहाँ पे उनको इंसुलिन दिया जाता है जब भी, तो ये बताया जाता है, डॉक्टर्स अक्सर बताते हैं कि आपको इंसुलिन के साथ साथ खाना भी खाना है। कई बार ऐसा पाया जाता है इंसुलिन देने के बाद बच्चे को शुगर लेवल इतना डिप हो जाता है कि सत्तर से भी कम हो जाता है sugar level.
हम्म।
Normal sugar levels नब्बे से एक सौ दस है और बच्चे जो पाँच से पंद्रह साल के बच्चे हैं उनका नॉर्मल रेंज जो है वो अस्सी से एक सौ अस्सी नॉर्मल है। तो अगर एक सौ अस्सी से ऊपर जा रहा है उनका तो उनको इंसुलिन की डोजेस लेनी होती है और वो टाइट्रेट करके देनी पड़ती है कि कितना आपको इंसुलिन डोज लगेगा। अच्छा, स्कूल में ऐसा होता है कई बार बच्चे अक्सर भूल जाते हैं, खाना खाना ही भूल जाते हैं, बट इंसुलिन तो मम्मी ने कहा होता है कि इतना इंसुलिन आपको लगाना है आफ्टर लंच, तो लंच क्या आता है, स्नैक्स तो उनका टिफिन पड़ा का पड़ा रह जाता है, एक्टिव होते हैं बच्चे उस एज में, पर जब इंसुलिन लगता है तो शुगर और डाउन हो जाता है सत्तर से नीचे जैसे कि कहा।
हम्म। अच्छा।
तो उन कंडीशंस में हम स्पेशली जो है डाइट का माताओं को बताते हैं कि इनका ये ये खाना टिफिन में डालना ही डालना है। प्रोटीन इनटेक इन बच्चों का ज़्यादा होना चाहिए। इन बच्चों को बिस्किट और मैदा और इस तरह की चीज़ें नहीं देकर आलू और चावल नहीं देना है, और जो देना है वो है या तो एक फ्रूट खाएं, पूरे दिन में एक फ्रूट ज़रूर होना चाहिए। खाने में जितना हो सके घर का बेसन की रोटी खाएं या ज्वार की रोटी तो बहुत देर तक चलती है, उसका इफेक्ट बॉडी में काफ़ी देर तक रहता है।
हम्म हम्म।
और दालें, जितनी भी दालें हैं, ग्रीन ग्राम दाल है उसका चीला बन सकता है, डोसा खा सकते हैं, इडली वड़ा, ये सब चीज़ें हैं जो वो खा सकते हैं, पर इनकी मात्राएं चुनिंदा चुनिंदा होनी चाहिए।
खा सकते हैं, थोड़ी थोड़ी होनी चाहिए। हम्म हम्म हम्म।
तो सब्जियां जितनी हो सके पकी हुई सब्जियां ज़रूर खानी है। ये नहीं कि बच्चे को ब्रेड जाम दे दिया, ब्रेड तो बहुत कम खाते हैं, इन लोगों को ब्रेड नहीं खानी चाहिए, कम से कम खाएं। रोटी घर की बनी हो, बेसन की रोटी और भी अच्छी है, दाल की रोटी अच्छी है, या फिर सिंपल रोटी के साथ सब्जी का जो है वो मात्रा अच्छी होनी चाहिए ताकि वो खा के अपना पचा सके।
हम्म। बहुत अच्छा। लेकिन जैसे आपने कहा कि इसकी भी एक लिमिट होती है, अगर बाय चांस वो लिमिट क्रॉस हो गई तो नुकसान क्या है?
जी, अब क्या है कि दोनों ही चीज़ें बहुत हानिकारक हैं। शुगर बहुत ज़्यादा लो होना 70 से नीचे या शुगर हाई हो जाना। शुगर हाई का मतलब फास्टिंग 180 से ऊपर चले जाए या फिर खाने वाली जो है वो 300 से ऊपर चले जाए। तो इन चीज़ों में कई बार जो इंसान जो डायबिटीज़ का पेशेंट है वो उसको मालूम है कि उसका ये दवाइयाँ हैं, उसको रेगुलर खानी है, खाने के बाद लेनी है, क्योंकि खाने के बाद ही एकदम शुगर बढ़ता है और उस टाइम दवाई खा के कंट्रोल करते हैं। बट अगर बहुत ज़्यादा कई कई बार ऐसा होता है वो कहीं बिज़ी हैं या घूमने चले गए, उनकी एक दवाई मिस हो गई या तीन बार उनका शेड्यूल मिस हो गया या वो बोर हो गए खा खा के आज मैं नहीं खा रहा हूँ, तो इसमें क्या शुगर एकदम से हाई हो जाती है या कोई सीवियर इन्फेक्शन ऊपर से हो गई। मोस्टली इन लोगों में शुगर हाई होने के कारण जो है यूरिन में इन्फेक्शन बड़ी जल्दी हो जाती है, वहाँ कैच कर लेते हैं क्योंकि शुगर जो है रिलीज़ हो रही है, प्रोटीन लीक हो रहा है यूरिन से, तो इन लोगों में हमको यूरिन का इन्फेक्शन देखना है, हार्ट का प्रॉब्लम तो नहीं है साइड बाय साइड, कोई भी इन्फेक्शन अगर बाहर से आ रही है तो उस कंडीशंस में भी शुगर बहुत ज़्यादा 300 से ऊपर अगर हो जाती है तो फिर उन केसेस में इनको एडमिट ही होना पड़ेगा।
ओके। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हॉस्पिटल्स में ऐसे हैं जहाँ पे उनकी मॉनिटरिंग की जाती है और लेवल्स चेक किए जाते हैं दो-दो घंटे बाद शुगर के, यूरिन के, प्रोटीन ज़्यादा उनको बाद में खाने में रेगुलर डाइट दी जाती है मेजर करके और उसके हिसाब से इंसुलिन दी जाती है और with in one day twenty four hours उनका कंट्रोल में लाने की कोशिश की जाती है।
इसमें टाइमिंग फिक्स है कि ये ये खाना है या कभी भी कुछ भी खा सकते हैं?
इसमें यही बात है, ज़रूरी है, आपने बिल्कुल सही बोला कि फिक्स टाइमिंग बहुत ज़रूरी है कोई भी डायबिटिक पेशेंट में।
<laughs>
अगर वो छः घंटे का गैप आता है, क्या इसमें कहते हैं no fasting and no feasting. कोई भी डायबिटीज़ अगर आपकी न्यूली डिटेक्ट हुई है तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि छः घंटे से ज़्यादा फास्ट नहीं रख सकते हैं, आपको विद इन फोर आवर्स कुछ ना कुछ खाना है और फीस्टिंग भी नहीं कि बहुत ज़्यादा पार्टीज हो रही हैं तो चलो आज बहुत ज़्यादा खाना है तो खा सकते हैं, ये भी नहीं, अवॉइड करना होता है।
अंत में आपसे एक क्वेश्चन ये करना चाहती हूँ कि आपने हमें बताया कि अभी कोविड की जो महामारी हुई थी उसमें आपने 500 से करीब मतलब अधिक लोगों की ऑनलाइन मदद की थी, तो आपके पास किस किस तरह के ऐसे केसेस आए, क्योंकि कई डॉक्टर भी इस बीमारी के घेराव में आए हुए थे, तो आपने कैसे उनको हैंडल किया, क्योंकि कोविड तो सबके घर में है।
हम्म, जी, ये 2021 की बात है, पिछले साल जब मई में बहुत ज़्यादा एकदम से बढ़ गया था कोविड और ऐसे लोगों को हुआ था जिनको लगता नहीं था कि उनको होगा।
जी।
जिम जाने वाले लोगों को, नौकरी करने वाले लड़कियों को, यंग लड़कियों को भी, तीस साल की लड़कियाँ हैं उनको हो गया, या फिर मतलब ओल्ड एज वालों तो परहेज कर रहे थे जिनको नहीं हुआ, बट जो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे उनको कोविड हो गया।
उनको भी हुआ।
उनमें से स्पेशली मुझे दो केसेस ऐसे याद आ रहे हैं जिनको मैंने ऑनलाइन ही ट्रीटमेंट दी, क्योंकि प्रेग्नेंट थी एक लेडी सेवन्थ मंथ, और उसको अचानक से जब पता चला कि उसको कोविड है तो वो अपने भाई के घर आ गई विद हस्बैंड, दोनों उधर आ गए, गुड़गांव में थी उस टाइम में, और वहाँ उन्होंने ऑनलाइन मेरे से बात की।
अच्छा।
तो मैं हैदराबाद और गुड़गांव ऐसा मतलब इतना दूर दूर रहकर भी उनको मॉनिटरिंग करवा के उनको टाइम टू टाइम क्या क्या करवाना है, डेली का मॉनिटरिंग करना, और उनको सबसे ज़्यादा चिंता ये हो रही थी कि बच्चे पे तो नहीं कोविड का असर होगा, तो क्यों फिर उनके जो बेसिक टेस्ट है वो करवाए और उसमें पता चला कि उनकी इन्फ्लामेशन इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी, और इन केसेस में फिर सीटी चेस्ट भी करवा के पता लगाया जाता है स्कोर का, तो उसमें पल्मोनरी जो इन्फेक्शन थी वो इतनी ज़्यादा नहीं थी।
कोई असर ना हो। <laughs>
फॉर अ चेंज प्रेगनेंसी एक ऐसी चीज़ है जब भगवान भी हेल्प करता है मदर को, तो उस टाइम जो था उसका मॉनिटर किया गया फीवर, वो 95 से नीचे जो है कंट्रोल में रखना का प्रयत्न किया और वो हुआ भी।
जी। ज़रूरी समझा। हम्म।
और टाइम टू टाइम उसको खाना, न्यूट्रिशन पूरा देना जो था वो इम्पोर्टेंट था उस टाइम। तो उसकी न्यूट्रिशन से, उसकी केयर से और उसके मॉनिटरिंग करके दो तीन महीने दिन में ही उसको जो है रिवर्स हो गया उसका कोविड।
हम्म।
और दस दिन तक बिल्कुल जब कंट्रोल में हो गया तो पंद्रह दिन बाद फिर उसको घर से ही मैनेजमेंट करने के बाद पंद्रह दिन बाद वो अपने घर चले गए।
लेकिन इस समय में खासकर ये जो योगी बच्चे हैं, जो ज्ञानी बच्चे हैं, और आप तो तीनों हैं, योगी भी हैं, ज्ञानी भी हैं, साथ में सोशल सर्विस भी आप कर रहे हैं डॉक्टर के माध्यम से, तो आपने उस समय इस महामारी में किस तरह से अपने आप को एक ज्ञान योग में बाँध के रखा? क्योंकि इतना कुछ ये महामारी हमें सिखा के गई कि इस समय मुझे जो जीवन जीना है वो आने वाले समय में भी मेरे को उपयोग हो सकता है।
हम्म।
आपने क्या अनुभव किया?
जैसे कि बाबा ने कहा, आज आज की ही मुरली में आया है कि कर्म करते हुए योगी जो हैं वो अपने आप को कर्म योगी ही मानते हैं। ये कर्म जब आप भगवान को याद करके कर्म करेंगे तो वो कर्म योगी की तरह ही करेंगे। तो मेरा अगर योग अच्छा है, अगर मैं सुबह अपने आप को ये भगवान के साथ एक बार कनेक्ट करके, मेरा परमात्मा, मेरा भगवान, मेरा जो भी आप समझते हैं कि मेरे साथ मेरा भगवान है, तो फिर कोई चिंता की बात नहीं है। फिर आप कर्म करेंगे उठकर, सबसे पहले उठते ही आप अगर आधा घंटा अपने भगवान को दे सकते हैं तो ज़रूर दें। उठ के फिर अपने आप की दिनचर्या स्टार्ट करें और जो जो आपको चैलेंजेस आते हैं उसको भी करने से पहले सोचिए कि मेरे साथ मेरा भगवान खड़ा है, तो फिर वो परिस्थिति भी टल जाती है और निर्बलता जो है वो तो रह ही नहीं जाती।
हम्म।
उसी तरह कोविड में भी ऐसे ही लगा कि ये तो बाबा ही करवा रहा है, मैं तो कर ही नहीं रही। तो जब ऐसा फीलिंग आती है आपको कि हाँ ये मैं तो कर ही नहीं रही हूँ, तो वो निष्काम सेवा के रूप में आप करते हैं और उसका रिजल्ट भी हमेशा सफलता ही दिखता है।
मिलती है। लास्ट में आप क्या मैसेज देना चाहते हैं एक महिलाओं के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए?
देखिए, महिलाएं जो हैं वो फाउंडेशन है हमारी। भारत भी एक माता ही, हम उनको ऐसे ही अपनी कंट्री को भी यही, देश को भी यही मानते हैं कि वो हमारी धरती माता है जो हमें पाल रही है। तो महिलाएं हमें भी अपने आप को उतना ही ऊपर उठाना है, हमेशा अपने आप का स्वस्थ रहने के लिए हमेशा ध्यान रखना है, मन से स्वस्थ, तन से स्वस्थ। और वो तभी हो सकता है जब हमारा जो है सीधा कनेक्शन अपने भगवान के साथ, डेली हमें उसका एक नियम बनाकर चलना है, कभी भी बाहर की चीज़ों से प्रभावित नहीं होना है। और जैसे जैसे आपके कर्म में, आपके स्वभाव में जो है परिवर्तन आता है विद राजयोग मेडिटेशन, तो उससे आपको खुद ही अंदर से आएगी एक आवाज़ कि आपके अपने आप अंदर से आवाज़ आएगी कि मुझे ये आज करना है और मुझे आज ये करना है। तो आपके अंदर बदलाव आएगा, एक कॉन्फिडेंस आएगा। और ये चीज़ मैंने देखी गई है, मैंने यहाँ भी आके जो चेंजेस मेरे अंदर आए हैं as a doctor, as a mother या एज अ वाइफ या जो भी एक है ना रोल दिया गया है आपको इस जीवन में, उसमें ये परिवर्तन आया है कि आप सब कुछ सारे रोल अच्छे से निभा सकते हो अगर आप अपने आप को ईश्वर का बच्चा समझते हो।
जी जी। महिला हम्म।
और वो मैंने राजयोग से सीखा है कि आप एक ईश्वरीय संतान हो और फिर कर्म करके आपको सारे रोल निभाकर एक संबंध ईश्वर से जोड़ने हैं। मेरे शिव बाबा हैं, वो मेरे परमात्मा है। और जब आप वो कनेक्शन जोड़ लेते हो तो बाकी के सारे जो आपके रोल्स हैं वो भी अपने आप ही ठीक होते होते हैं।
क्या बात है, बहुत अच्छा डॉक्टर सुगंधा जी कि आपने हमें इतने एपिसोड दिए, इतना ज्ञान दिया, एक डॉक्टर होने के नाते एक बीमारी के बारे में बताया कि उसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं, डायबिटीज, फिर ये आपने महिलाओं की बीमारी जो होती है पीकोस, पीसीओएस, उसके बारे में आपने हमें बताया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप हमारे कार्यक्रम में आते रहें और नई नई बीमारियों का हमसे दूर करते रहें, हमें कारण के साथ साथ निवारण भी बताते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
मित्रों, आज हमने जाना डायबिटीज के बारे में और आपने सुना भी है, देख भी लिया और जान भी लिया और पहचान भी लिया किस तरह से इसको हम दूर कर सकते हैं। ये एक पर्टिकुलर एक इंसान की एज के हिसाब से नहीं, ये हर किसी को हो सकता है। आप इससे दूर रहें, इसको दूर करें और अपने आप को स्वस्थ रखें और अच्छा रखें और सदा मुस्कुराते रहें। My India Healthy India में बहुत बहुत धन्यवाद।